एक बाद फिर से आपका स्वागत है आप देखें टोटल न्यूज और बड़ी खबर आपको बता दे पत्रकार रामचंद्र छत्रपती हत्या मामले में खटा सिंग ने पंजाब हर्याणा हाई कोट में याचिका दाखिल की दोबारा गवाही देने के लिए याचिका लगाई है पंचव हर्याना हाई कोट में खटा सिंग शत्रपती हत्या मामले में दोबारा गवाही देना चाहता है बता दे आपको खटा सिंग एक बार पहले भी गवाही देने की बात कहकर पलट चुका है इसलिए उसे दोबारा याचिका यहाँ पर लगानी पड़ी है सिपले CBI कोट ने खटा सिंग की आचिका को खारिज कर दिया था लेकिन अब उपरी अदालत का सहरा लिया है रुक किया है उपरी अदालत में खटा सिंग ने बड़ी खबर आपको बता रहे हैं गुर्मीत रामरहीन के खिलाब हत्या के दो जो दो मामले चल रहे हैं उनमें से एक मामला पत्रकार रामचंद छत्रपती के कतल का है और इसी मामले में गवाही देना चाहता है खटा सिंग जहां पत्रकार छत्रपती के बेटे अंशल छत्रपती ये बात कह चुके हैं कि वो भी चाहते हैं कि खटा सिंग की गवाही की आचिका मंजूर हो अदालत उन्हें इस बात की मंजूरी दे कि वो गवाही दे पाए तो वहीं अब पंजाब हर्याणा हाई कोर्ट का क्या रुख रहता है ये देखना होगा खटा सिंग ने कहा था कि पहले उसे अपनी जान का खट्रा था और इसलिए वो उसने गवाही देने से वो मुकर गया था लेकिन अब क्योंकि गुर्मीत रामरहीम जेल में है इसलिए वो दोबारा गवाही देना चाहता है वो सच जो जानता है गुर्मीत रामरहीम के काले कारनावों के बारे में वो सच जग दाहिर करना चाहता है बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं